नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नम्रिता शर्मा पूरा सर्वे हुआ है जिसमें तीन ऐसे मुख्य कारण निकाले गए हैं जिस वजह से लोग मास्क लगाने से बच रही है तो इस सर्वे में क्या कुछ निकल कर सामने आया है यह हम आपको बताएंगे और आपको साथी साथ यह भी बता दे कि यह जो सर्वे है यह स्वास्त मं निकल कर आया है और इस सर्वे में तीन मुख्य कारण निकल कर आये हैं सामने जिन में लोगों ने कहा है कि हम इस वजह से मास्क लगाना पसंद नहीं करते हैं इसमें कारण नमबर एक क्या है कुछ लोगों का कहना है कि मास्क पहनने के बाद सांस लेने में तकलीफ होती है दम घुटा सा उनको महसूस होता है और उनको ऐसा लगता है जैसे उनको कहीं पर बान दिया गया है, उनको प्रॉब्लम होती है, सफोकेशन होती है, इस वजह से कुछ लोग ऐसे हैं जो मास्क को नहीं पहनते हैं, दूसरा कारण इस सर्वे में निकल कर आया है कि लोगों को अ मास्क की ज़रुरत नहीं है, लोगों का गहना है कि हम सोशल डिस्टेंसिंग का कड़ाई से पालन करते हैं, इसलिए हमें मास्क की ज़रुरत नहीं है, ये तीन कारण निकल कर सामने आये हैं, जिसके बाद स्वास्ते मंत्राले अब चिंतित हो गया है, क्योंकि ना सिर्फ स् कडर भीड उमड रही है, हर की पॉड़ी पर आप जाकर देख लीजे, ऐसे ऐसे तादात में लोग सामने आ रही है, इतनी तादात हैं वहाँ पर, जैसे कि लोग भूल गए हैं कि कोरोना है भी, और यही वो सब कारण हैं जिस वजह से तीसरी लहर के आने की चांसे और ज्य अगर आप पब्लिक प्लेस में जा रही हैं, पहली बात तो आपको यही सलहा देंगे कि आप ना जाएं और अगर जाना बहुत जरूरी है, तो मास्क का ध्यान रखें, सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखें, सेनिटाइज अपने हाथों को प्रॉपरली करते रहें, इस ख़बर पर आपका क्या कहना है, कमेंच करके हमें जरूर बताएं